teacher से लोग Principal बनते हैं, यानी जब टीचर्स का प्रमोशन होता है तो वो Principal बनते हैं। लेकिन आपने ऐसा कभी सुना है कि Principal का डिमोशन हुआ और उसे दोबारा teacher bana diya गया? ये खबर बिल्कुल सच है और ऐसा दो School के Principal के साथ हुआ है कि उनका डिमोशन कर कर उन्हें जो है फिर से teacher bana diya गया है। बिल्कुल आपको भी ये खबर सुनकर जो है वो ताज्जुब भी होगा और आप कहेंगे कि क्या हो रहा है पूरे जम्मू कश्मीर में और कैसे कैसे लोग जो है किस तरह का फ्रॉड कर रहे हैं। लेकिन खबर जो है बिल्कुल ऑथेंटिक है और खबर है दो School के Principal की जिन्हें डिमोट कर कर दोबारा से teacher bana diya गया, क्योंकि प्रमोशन के टाइम पर जो उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री दी थी वो फेक थी। और आपको ये भी बता दें, जिस यूनिवर्सिटी की डिग्री देकर उन्होंने क्लेम किया था कि वो पोस्ट ग्रेजुएट कर कर इस डिग्री, इस कॉलेज से आए हैं या इस कैंपस से आए हैं, असल में रियलिटी ये थी कि तब उस टाइम पर वो ये कोर्स करवा ही नहीं रहे थे, उन्होंने झूठी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री दी थी। अब आप जानते हैं कि जो सरकार है वो झूठे डॉक्यूमेंट्स पर बिलीव नहीं करती, वो झूठे दस्तावेजों को देखती ही नहीं है, वो इंक्वायरी करती है और असल और सटीक डॉक्यूमेंट्स पर ही जो है वो इंसान को प्रमोशन देती है। तो कुछ ऐसा ही हुआ कि जब प्रमोशन के वक्त उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री दी थी प्रमोट होने के लिए, जब उन डिग्रीज की रीवेरिफिकेशन की तब पता चला कि ये दोनों डिग्रीज जो है फेक है। अब मैं आपको बता दूं कि दोनों प्रिंसिपल्स को डिमोट कर दिया गया है और दोबारा से उन्हें teacher bana diya गया है। और साफ तौर पर यह भी कहा गया कि इनके खिलाफ जो है वो इंक्वायरी चल रही है, लेकिन आगे की इंक्वायरी में यह भी जानना बहुत जरूरी है कि इन्होंने कितनी ज्यादा सैलरी जो है वो ले ली है Principal बनने के बाद में और कितना पैसा इनसे जो है वो सरकार अब रिफंड लेगी। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर अगर आप लोगों ने भी कभी ऐसा करने की सोच रहे हैं तो ऐसा नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये सरकार अगर एक दिन कुर्सी देती है तो पिछले एक ही घंटे में जो है कुर्सी से उठाकर नीचे फर्श पर आपको बिठाने की ताकत रखती है, इतनी ताकत रखती है ये सरकार। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर यूटी की अगर बात करें तो School एजुकेशन डिपार्टमेंट ने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है और किस पर लिया? फ्रॉड डिग्री के बेस पर। दो टीचर्स थे जिन्हें प्रमोशन मिला और आपको ये भी बता दें Principal एज ए वर्किंग कर रहे थे वो हायर सेकेंडरी School में सांबा और कठुआ में, और साफ तौर पर आज इनके पास कुछ नहीं है। और जिस यहाँ से इन्होंने दावा किया था कि इन्होंने इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला कि इनके पास पोस्ट ग्रेजुएट की जो डिग्री थी केमिस्ट्री में वो मगधा यूनिवर्सिटी 2003 में इन्होंने हासिल की थी। और जब रीवेरिफिकेशन हुई इनके डॉक्यूमेंट्स की, जब वहां से पूछा गया तब ये पता चला कि इन्होंने कभी भी वो डिग्री की बात करते हैं वो कोर्स करवा ही नहीं रहा था। और अब आगे अगर मैं आपको ये खबर पढ़कर सुनाऊं तो Principal को जो है वो डिमोट किया गया, दोनों के दोनों को डिमोट किया गया, एक कठुआ का है और एक सांबा का है। अभी ये खबर जो है वो इतनी गरमाई हुई क्यों है? खबर इतनी गरमाई हुई इसीलिए है क्योंकि लोगों का ये कहना है कि कितने सालों से ये एज ए Principal स्कूल्स को हैंडल कर रहे थे, इनके पास इतना नॉलेज नहीं था, ये teacher का नॉलेज रखते थे, Fake Degrees लेकर जो है ये वहां पर जाकर बन बैठे हैं। आप सोचिए इस तरह से ओहदों का गलत इस्तेमाल करना कितना गलत है।
अब मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर जो Principal है हायर सेकेंडरी School सरना के, वो सरना में जॉब कर रहे थे सांबा डिस्ट्रिक्ट के। और दूसरी की बात करें, वो Principal higher secondary school Machedi यानी कठुआ से रिलेटेड थे। चीफ एजुकेशन ऑफिसर ने इन दोनों को जो है बतौर टीचिंग की जॉब पर जो है वो दोबारा से तैनात कर दिया गया है और इनके खिलाफ इंक्वायरी जो है वो हो रही है और इन्हें teacher ही बनाया गया है। यानी अगर कोई भी ऐसी धांधली आप करने की सोच रहे हैं तो आप ये देख लें, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सरकार है, इनके पास कोई जगह नहीं है किसी फ्रॉडस्टर के लिए, किसी झूठे व्यक्ति के लिए जो आपको कुर्सी पर बिठाए। अगर आपको कुर्सी पर बिठाया था, कुर्सी से नीचे उतार दिया, इनसे अभी वो सैलरी भी वापस लेनी है जो उन्होंने Principal के तौर पर जो है वो ली है।